भारतीय क्रिकेट टीम के नए कोच गौतम गंभीर बन गए हैं। कभी हार न मानने के जज्बे के कारण भारतीय क्रिकेट में अलग पहचान बनाने वाले गौतम गंभीर को अपनी शर्तों पर काम करने वाला व्यक्ति भी माना जाता है और ये देखना दिलचस्प होगा कि भारतीय टीम के मुख्य कोच की भूमिका में वो किस तरह से आगे बढ़ते हैं। गंभीर वो खिलाड़ी रहे हैं जिन्होंने वीरेंद्र सहवाग के साथ मिलकर भारतीय सलामी जोड़ी को नई दिशा दी थी। आईपीएल में कोलकाता नाइट राइडर्स को दो बार चैंपियन बनाकर उन्होंने साबित कर दिया कि वो एक शुल्क रणनीतिकार हैं। इस साल आईपीएल में वो कोलकाता के मेंटर बने थे और ये टीम तीसरी बार खिताब जीतने में सफल रही थी। एक क्रिकेटर के रूप में गंभीर की बात करें तो ये कहा जा सकता है कि वो अपने साथी बल्लेबाजों वीरेंद्र सहवाग, राहुल द्रविड़, सचिन तेंदुलकर और वीवीएस लक्ष्मण के कुछ न कुछ गुण खुद में समाहित किए हुए हैं। अब गंभीर भारतीय टीम के कोच हैं, उनका कार्यकाल श्रीलंका के दौरान शुरू होगा। भारतीय टीम जुलाई के अंत में श्रीलंका के खिलाफ टी-ट्वेंटी और वनडे सीरीज खेलने वाली है। ऐसे में जानते हैं कि गौतम गंभीर के सामने बतौर कोच कौन-कौन से चैलेंज आने वाले हैं। गौतम गंभीर को सीनियर खिलाड़ियों के साथ तालमेल बैठाकर आगे बढ़ना होगा। गंभीर को कप्तान रोहित शर्मा का भरपूर सपोर्ट चाहिए होगा। रोहित वनडे और टेस्ट में भारतीय टीम की कप्तानी करने वाले हैं। विराट कोहली भी वनडे और टेस्ट मैच खेलेंगे। भारतीय टीम में इस समय अश्विन, जडेजा, कोहली और रोहित ऐसे खिलाड़ी हैं जिनकी उम्र पैंतीस साल से ज्यादा है। गंभीर को इन खिलाड़ियों के रिप्लेसमेंट के तौर पर भी खिलाड़ियों की खोज अभी से ही करनी होगी, जिससे इन खिलाड़ियों के जाने के बाद वे खिलाड़ी टीम इंडिया का हिस्सा बन सके। ऐसे में गंभीर के पास युवा खिलाड़ियों को मैच विनर बनाने का भी जिम्मा होगा।